ज़रा सी सर्दी हुई, कोरोना वायरस की जांच करवाई और रिपोर्ट भी पॉजिटिव, लेकिन घबराइए नहीं। कोरोना का नाम इस वक्त बच्चे बच्चे की ज़बान पर है। हर कोई इससे डरा हुआ है। ज़रा सी सर्दी हुई नहीं कि करवा लिए कोरोना की किसी लैब से टेस्ट। होश तो तब उड़े जब यह टेस्ट भी पॉजिटिव आ गया। जी हाँ, अगर आपने अपने मन से कोरोना वायरस की जांच करवाई है और रिपोर्ट पॉजिटिव आई है तब भी डरे नहीं। जी हाँ, डरे नहीं। क्यों, यह जानने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और इस वीडियो को अंत तक देखें। जिस कोरोना वायरस से सब डरे हुए हैं वह अभी चाइना में फैला हुआ है। देश और दुनिया में पहले से मौजूद पुराने कोरोना वायरस से कोई खतरा नहीं है। चाइना में जो कोरोना वायरस फैले है वह नया वायरस है। उसका नाम 2019 नोवल कोरोना वायरस है। इसे C O V I D nineteen के नाम से भी हम जानते हैं। कोरोना वायरस के चार प्रकार दुनिया में मौजूद हैं, जिनका नाम है two twenty nine E, N L sixty three, O C forty three और एच क्यू वन। इन चारों में से कोई भी प्रकार घातक नहीं है। जी हाँ, यह कोई भी प्रकार घातक नहीं है। घातक है सिर्फ 2019 नोवल कोरोना वायरस जो इस वक्त चाइना में फैला हुआ है। यदि जांच कराने पर कोरोना वायरस पॉजिटिव आता है तो बिल्कुल भी डरिए ना, ना घबराइए और ना ही किसी प्रकार के पैनिक को फैलाइए। यह कोरोना के पुराने प्रकार हैं जो सोसाइटी में पहले से ही मौजूद हैं। इस वायरस का असर नाम मात्र है। ऐसे में अगर कोरोना की जांच हो तो कुछ लोगों में यह पुराने प्रकार के कोरोना वायरस पॉजिटिव आ भी सकते हैं। डरिए मत। डॉक्टरों का कहना है कि सिर्फ उन लोगों को अलर्ट रहने की ज़रूरत है जो हाल ही में चाइना या अन्य देश गए हों और वहां से लौटे हों। अगर आप ऐसे किसी इंसान से मिले हों जिसे यह वायरस डिटेक्ट किया गया हो तब भी, या उस इलाके में गए हों जहां यह वायरस फैला हुआ हो। ऐसे लोग अपने लक्षणों पर गौर करें और सर्दी, खांसी, जुकाम होने पर डॉक्टर से ज़रूर मिलें। अन्य लोग जो किसी भी प्रकार से ऐसी किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं हैं, वह ना तो जांच कराएं ना ही डरें। ऐसा करने से आप पैनिक फैलने से रोक सकते हैं और दूसरों को भी इस बारे में जानकारी ज़रूर दें।